दिल्ली के टिगरी इलाके में खोली सराप की दुकान का विरोध करने पहुंची महिलाओं और दुकान पर तैनात महिला बाउंसर के बीच बहस और हाथा पाई हो गई और मारपीट होता देख बीच बचाओ करने पहुंचे पुलिस कर्मी भी इस लड़ाई में चोटिल हो गए बतादे कि सराप के ठेकों का महिलाओं द्वारा विरोध करना कोई नई बात नहीं है और अक्सर ही ऐसी खवरे आती है कि महिलाओं ने इलाके में सराप के दुकान खुलने पर विरोध किया लेकिन दिल्ली में विरोध की एक ऐसी घटना सामने आई है जिस पर लोगों को विश्वास नहीं हो रहा है दरसल दिल्ली के टीगरी इलाके में खुली सराप की दुकान का विरोध करने पहुँचे महिलाओं और दुकान पर तैनात महिला बाउंसरों के बीच बहस हो गई वहीं मामला इतना बिगड गया कि बात हाता पाई तक पहुँच गई और मारपीट होता देख बीज बचाव करने पहुँचे पुलिस कर्मी भी इस लड़ाई में चोटिल हो गए और फिर किसी तरह से हालात को नियंतरित किया गया और मामला सांत हुआ और घायल लोगों को एंस के ट्रामा सेंटर में भरती कराए गया है साथी आरोपियों के खिलाफ मामला दर्जकर का रवाई की जा रही है के लिए कुब्रा पोस्ट हिंदी को सब्सक्राइब करें और अलर्ट के लिए बेल आइकन पर क्लिक करें और हाँ दोस्तों साथ ही हमारे वीडियों को लाइक और शेयर करना ना भूलिए